नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Pariksha Plus में। टीम की ओर से मैं रमन मिश्रा आप सभी को एक ही बहुत ही बेहतरीन न्यूज जो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के द्वारा अभी कुछ देर पहले आपकी जारी की गई है, और वह जो आपका सबसे महत्वपूर्ण भटकाव बहुत सारे छात्रों का था कि सर आखिर परीक्षा कब होगी, उस परीक्षा को लेकर के उसने एक आश्वस्त कर दिया, एक नोटिस जारी कर करके। और ये जो भर्ती आपकी थी जिसमें अगर देखा जाए तो जो है पुलिस रेडियो संवर्ग में कर्मशाला कर्मचारी के 120 पद थे, सहायक परिचालक के 1374 पद थे और प्रधान परिचालक के 938 पद थे। तो 2022 में इसका फॉर्म आया था, अभी तक इसके सिर्फ और सिर्फ टेंडर निकल रहे थे। टेंडर के बाद जो आपकी एक सूचना आज भर्ती बोर्ड के द्वारा जारी की गई, आपकी परीक्षा कब होगी, तो परीक्षा के लिए जो इसने तिथि तो कोई बहरहाल अभी भी स्पष्ट नहीं की है, लेकिन महीना निर्धारित कर दिया है कि जो मंथ होगा वह मंथ जनवरी होगा और जनवरी के अंतिम सप्ताह में आपकी परीक्षा जो है प्रस्तावित होनी है, यानी 20 तारीख के बाद आपकी, ठीक है, अंतिम सप्ताह आप ले सकते हैं, यानी 23 से 30 के बीच में क्या होगी, 23 से 31 के बीच में, 24 से 31 के बीच में आपकी परीक्षा आयोजित होनी है। तो तिथि आपके सामने है, ठीक है, स्पष्ट तौर पर इसने लिख दिया है कि जो है ये माह जनवरी के 2024 के अंतिम सप्ताह में कराया जाना प्रस्तावित है, तो उस समय आपकी ये भर्ती होनी है। इसमें ये ध्यान रखिएगा कि चूंकि ये वैकेंसी में बहुत सारे लोग फॉर्म भी डाले हुए बैठे हुए थे कि भाई अभी तक उनके सामने यह असमंजस की स्थिति की सर तैयारी अगर कर रहे हैं, बहुत पूरा सिलेबस भी दाइंड हो चुका है, सब कुछ पिछले 2022 की ये वैकेंसी रही है और अब आपकी 2024 में परीक्षा होने जा रही है, तो कहीं ना कहीं आगामी आपकी परीक्षाएं उत्तर प्रदेश जैसा पुलिस कांस्टेबल की हैं, अन्य परीक्षाएं भी हैं, इनके बारे में भी COMPUTER OPERATOR भी है, इन सभी के बारे में भी कहीं ना कहीं एक रास्ता आप दिख चुका है, रास्ता क्लियर हो चुका है। तो जो लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं वो लोग बेहतरीन ढंग से अपनी तैयारी पर लग जाएं, दिशा आपकी और दशा दोनों सही कर लें, मानसिक अपनी मजबूती को बढ़ा ले और लग जाए पूरी तरीके से, क्योंकि अभी आज आपका दिसंबर का आठ तारीख है, आपके पास समय बहुत ज़्यादा नहीं है। रिवीजन पर बेहतरीन ढंग से कार्य कीजिए। जो क्लासेस आपको दी गई हैं उन क्लासेस के लिए रिवीजन का एक शेड्यूल बेहतरीन ढंग से, अंतिम आपके बचे हुए दिनों में क्या कैसे तैयारी होनी चाहिए उस पर एक वीडियो आपकी, ठीक है, और आपके लिए क्लासेस कैसे क्या उपलब्ध कराई जाएंगी, ठीक है, टेस्ट सीरीज क्या कैसे उपलब्ध होगी, इन सभी के बारे में विस्तृत जानकारी आपको कल जो है टीम के द्वारा उपलब्धि कराई जाएगी। अब रही बात जो है COMPUTER OPERATOR की और पुलिस CONSTABLE की, तो पुलिस CONSTABLE और COMPUTER OPERATOR वालों के लिए भी कहीं ना कहीं एक रास्ता दिख चुका है, ठीक है। जैसे अभी तक होता है कि अंधेरों के बीच में आपको कहीं भी प्रकाश की उम्मीद लगाए बैठे हैं, तो वह किरण आपकी कहीं ना कहीं दिख चुकी है। अब जो भी भाई बंधु, ठीक है, इसकी तैयारी कर रहे हैं, जो COMPUTER OPERATOR के लिए परेशान है, उत्तर प्रदेश पुलिस CONSTABLE के लिए परेशान है, उनके लिए एक कहीं ना कहीं आशा की किरण जग चुकी है। आप लोग भी अब पूरी तन्मयता के साथ लग जाइए, बेहतरीन ढंग से अपनी तैयारी को एक दिशा दीजिए, क्योंकि अभी तक इंतजार यही था कि कब कोई परीक्षा की तिथि आपकी जो है भर्ती बोर्ड के द्वारा जारी की जाए, और जिसमें पहला यही अनुमानित था कि सबसे पहली आपकी जो होगी इसके लिखित परीक्षा की तिथि आएगी, और इस लिखित परीक्षा की तिथि के बाद जो होगा वह होगा आपका CONSTABLE और फिर आपका COMPUTER OPERATOR का विज्ञापन और उनका जो है जो लिखित परीक्षा आयोजित होनी है उस परीक्षा का कार्यक्रम। तो अब उम्मीद है कि जनवरी में ही, ठीक है, जैसे ये चल रहा तो जनवरी में ही आप कहीं ना कहीं CONSTABLE का विज्ञापन भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। और जो COMPUTER OPERATOR है यह भी आपके आगामी कुछ ही महीनों में COMPUTER OPERATOR की भी पूरी उम्मीद बन रही है, ठीक है। तो भर्ती बोर्ड जो ठप पड़ा था उसके चलने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। यह अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। जो लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कहीं ना कहीं एक हौसला अफजाई हो चुका है भर्ती बोर्ड के द्वारा। अब पूरे तन मन के साथ आप लगिए, बेहतरीन ढंग के साथ लगिए। क्या रणनीति होनी चाहिए विशेष तरीके की आगामी आपकी परीक्षा को लेकर के, जिससे कि एक सीट आपकी सुनिश्चित हो पाए, क्या अंतिम समय में पढ़ा जाना चाहिए, और चूंकि इसमें साइंस के आपके फिजिक्स वगैरह की जो एक तरीके से कहीं ना कहीं संभाग की अगर वरीयता देखी जाए तो वह ज़्यादा है, कहीं ना कहीं मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस उनसे ज़्यादा पूछे जाने हैं, तो उनके लिए क्या आपकी बेहतरीन स्ट्रेटजी होनी चाहिए, किन चैप्टर्स पर आपको कैसे क्या कार्य करना है, इन सभी के विषय में आगे आपको संस्था के द्वारा एक वीडियो के माध्यम से मार्गदर्शन किया जाएगा। बाकी मैंने बताया कि जो लोग पुराने कोर्स से जुड़े हुए हैं उनको तनिक भी ये परेशान नहीं होना है। अभी तक भी हम लोग इसी बात के को लेकर के आपके सामने यह बात रखते चले आए हैं कि जैसे ही आपकी परीक्षा की तिथि आएगी तो आप में फिर से पूरी तरीके से एक नई जान डाल दी जाएगी संस्था के द्वारा, और उसके लिए कार्य कल से ही आपके सामने देखना प्रारंभ हो जाएंगे। बचे हुए समय को बहुत बेहतरीन तरीके से यूटिलाइजेशन किया जाएगा और एक सीट आपकी होगी, इस बात को हम सुनिश्चित कर देंगे, ठीक है। तो आगे कोई भी आपकी अन्य सूचना होती है, अन्य भी जानकारी होती है, इसी प्लेटफॉर्म पर आपको उपलब्ध होगी, YouTube चैनल पर ही उपलब्ध होगी। और बाकी जो चीजें हैं, ठीक है, जो स्ट्रेटजी है, क्लासेस के आपका शेड्यूल है, टेस्ट सीरीज को लेकर के जो चीजें हैं, उन सभी के बारे में जानकारी आपको कल विधिवत तौर पर दी जाएगी। बाकी आपको कोई भी क्वेरी होती है तो नीचे संस्था के नंबर चल रहे हैं, उन पर आप कॉल कर सकते हैं, या फिर आप कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी डाल सकते हैं, उसका जवाब संस्था के द्वारा आप तक दिया जाएगा। तो एक अच्छा मौका है, कहीं ना कहीं भविष्य की ओर आपके सामने राह देख चुकी है। मेरे दोस्तों, अब आपको लग जाना है पूरी तरीके से, क्योंकि अपनी संपूर्ण ऊर्जा को केंद्रित करते हुए और झोंक दीजिए। उत्तर प्रदेश में अभी तक आप देखिए यूपी ट्रिपल एस सी पूरी तरीके से ठप पड़ा हुआ है, ठीक है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग आपका चल रहा है। लोक सेवा आयोग में जो परीक्षाएं आपकी आयोजित होनी, उसमें भी आप भीड़ देख सकते हैं। भीड़ का कहीं ना कहीं एक रिजल्ट जो है नंबर ऑफ कैंडिडेट्स के बढ़ने का, उसके पीछे कारण उत्तर प्रदेश की अन्य संस्थाएं हैं। शिक्षा का आयोग पूरी तरीके से कहां पर है कुछ पता नहीं है उसके बारे में, ठीक है। भर्ती बोर्ड एकदम चुप साथे बैठा हुआ था, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड। यूपी ट्रिपल एस सी ने ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया है, पीईटी ला करके एक भी वैकेंसी ना देना, ठीक है। उसके बाद जो वैकेंसी देना उसमें एक तो विषय विशेषज्ञ वाली, कुछ ऐसी वैकेंसी देना जिसमें पीईटी कट ऑफ, ये सबसे बड़ा मैटर। तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश के जितने भी तैयारी करने वाले अभ्यर्थी, इनके भविष्य, ठीक है, अंधकार में चल ही रहा है। लेकिन अगर जो है भर्ती बोर्ड शुरू हो चुका है तो एक उम्मीद आपकी यह दिख रही है कि अब आगे की आपकी जो तीन परीक्षाएं होनी है, जिनकी उम्र होए, वो लोग अपनी परीक्षा की ओर लग सकते हैं, निश्चित तौर पर लग सकते हैं, ठीक है। अन्य कोई भी ऐसी सूचना प्राप्त होती है तो उस संबंध में आपको इसी प्लेटफॉर्म पर जानकारी दे दी जाएगी। जो लोग किसी बात को अन्य अपनी क्वेरी को रखना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में या संस्था के नंबर पर कॉल कर लें। अन्य अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पुश कर दीजिए ताकि कोई भी सूचना है वह आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए और आप उस सूचना के माध्यम से खुद को आश्वस्त कर पाए। फिर मिलेंगे हम लोग एक नई सूचना के साथ, तब तक के लिए आप सभी से विदा ले रहे हैं। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।